हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हिंदी मीडियम के नंबर वन चैनल SHUBHAM CLASSES में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम लोग जो चैप्टर डिस्कस कर रहे थे वो कंप्लीट कर चुके चैप्टर थ्री। चैप्टर का नाम था धातु अधातु, और आज हम उसी के बहुविकल्पी क्वेश्चन की बात करेंगे जो कि board exam में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आने वाले हैं। तो प्लीज बच्चों आप इसको देखिए, पढ़िए और याद करिए। जितना ज्यादा आप पढ़ेंगे उतनी ज्यादा क्या होगा, एग्जाम में अच्छे मार्क्स पाएंगे। जैसा कि आप जानते हैं ये बहुविकल्पी क्वेश्चन है, दो हज़ार इक्कीस बाईस की श्रृंखला का है। ये क्वेश्चन बहुत पूछे जाएंगे जरूर। अगर हम बात करें इनकी तो एक बार इनको पढ़ लीजिए, अगर आपको आंसर आए तो दीजिए। सभी को हमारी तरफ से ऑल द बेस्ट। आइए हम लोग बात करेंगे क्वेश्चंस की। उन क्वेश्चन को देखिए क्या कह रहे क्वेश्चंस। क्या हम लोग बात करेंगे धातु अधातु चैप्टर जो कि Class 10 की है। जो बच्चे Class 10 यूपी बोर्ड के हैं वो जरूर इसको देखें, इसको समझे। अगर कोई डाउट्स हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर फिर भी लगे कि ना आए तो मुझे एक बार जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पे। ध्यान से देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन कह रहा है पाइलोसाइट। देखिए बेटा, एक अयस्क है जिसका नाम क्या है, पाइलोसाइट। यह किसका अयस्क है? ऑब्जर्व करिए, जिंक का है, सोडियम का है, मैग्नीज का है, या इनमें से किसी का भी नहीं है। जिसको आए जल्दी से आंसर बताइए, हम बिल्कुल आपकी सेवा में तत्पर हैं। क्वेश्चन नंबर पहले का आंसर आपको बताना है और हम बिल्कुल ऑनलाइन हैं। जो जितनी जल्दी आंसर देगा उतनी जल्दी क्लियर होगा, उतनी जल्दी हम लोग आगे चलेंगे ना। फास्ट फास्ट, दो मिनट हर क्वेश्चन को दिया जाएगा और जितनी जल्दी आप आंसर बताएंगे जो आपको आएगा अच्छी बात है, जो नहीं आएगा वो भी बता दीजिएगा, हम इसका आंसर आपको जरूर देंगे। ओके, क्या पाइलोसाइट किसका अयस्क है बताइए, ठीक है। चलिए हम ही बता रहे हैं। पाइलोसाइट की बात करें तो मैग्नीज का अयस्क है। पहले का आंसर हो गया मैग्नीज, इसके बाद तो ये तो भूल ही नहीं सकते। दूसरा क्वेश्चन करें A L two O three. बेटा A L two O three aluminium का अयस्क है जिसको कहते हैं बॉक्साइट। सिनेबार की बात करें तो सिनेबार किसका अयस्क है? सिनेबार अयस्क है मरकरी, क्योंकि इसका फॉर्मूला होता है एच जी एस। चौथा, निम्न कौन सा अधिक क्रियाशील है? सोचिए जल्दी जल्दी, कौन सा अधिक क्रियाशील है इसको समझिए। जितनी जल्दी करेंगे उतनी ज्यादा क्लियर होगा, उतनी ज्यादा हम लोग आगे चलेंगे। अगर क्रियाशीलता की बात करें तो याद करिए क्रियाशीलता किसकी ज्यादा है? क्रियाशीलता है यहां पे कैल्शियम की।
ठीक है, सिल्वर, कैल्शियम, एल्युमिनियम, पीबी, तो क्या है? कैल्शियम की। पांचवा क्या कह रहा है कि कौन सी श्रेणी सही है। अगर श्रेणी की बात करें तो आप ऑब्जर्व करिए कौन सबसे ज्यादा, यहां पे बोला ना विच सीरीज इज करेक्ट, तो ये वाली श्रेणी। क्यों? क्योंकि हम बात करेंगे पोटेशियम एल्युमिनियम की, तो समझिए ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा वो है क्योंकि इसकी विद्युत ऋणात्मकता अधिक है। आगे कह रहा है छठवां, इनमें से कौन सा है जो क्षरण रोधक है, मतलब जिसमें जल्दी जो है जंग नहीं लगता। तो आपको याद रखना है कि क्षरण रोधक में प्लेटिनम भी होता है, गोल्ड भी होता है, मतलब इसका आंसर हो जाएगा दोनों। प्लेटिनम और गोल्ड दोनों होते हैं, इसलिए आंसर क्या हो गया? दोनों। बताइए एक से छह में किसी कोई प्रॉब्लम है? समझ में आ रहा है ना? पहले इधर का कर लेते फिर इधर का करेंगे। आइए सात नंबर देखा जाए। कह रहे हैं कि सल्फाइड अयस्क को ऑक्सीजन के साथ गर्म करके उनके ऑक्साइड में परिवर्तित करने की क्रिया को क्या कहते हैं? अगर किसी कोई डाउट है तो मुझे बताइएगा, हम बिल्कुल ऑनलाइन है, आपके आंसर को देख रहे हैं। ठीक है, बिल्कुल सही, उस क्रिया को कहेंगे रोस्टिंग। बहुत अच्छे बच्चों, चलिए ये बात तो अच्छी लगी कि मेरे बच्चों को समझ में आ रहा है। उस क्रिया को कहेंगे क्वेश्चन नंबर सातवें को रोस्टिंग। क्वेश्चन नंबर आठवां क्या कह रहा है? अशुद्ध धातु द्रवीकरण विधि द्वारा शोधन कर सकते हैं, यह विधि तब लागू होती है जब वहां पे क्या हो। देखिए अशुद्धि की बात करें तो अशुद्ध में क्या हो गया? कोई डाउट से तो बताइए बच्चा। उसे कहते हैं क्या? पहला गलनांक, कि अशुद्ध धातु को द्रवणीकरण किस विधि के द्वारा करते हैं शोधन? तो गलनांक मतलब उच्च ताप पर गर्म करके। नौवां कह रहा है कौन सी गैस वातावरण में उपस्थित होने पर अम्ल वर्षा हो सकती है? याद करिए सबसे ज्यादा कौन सी गैस होती है? Ozone, sulphur dioxide, methane, nitrogen. तो कौन सी? Sulphur dioxide. दसवां, निम्न में से कौन सा क्षारक है? देखिए अगर हम बात करेंगे ऑप्शन की तो पहला ऑप्शन है NaOH, दूसरा KOH, तीसरा दोनों, चौथा AlOH का होल थ्राइस। आपको क्या करना है बताना, इन चारों में से ऐसा कौन सा है जो क्या कहलाएगा? क्षारक। बताइए।
इन चारों में से ऐसा कौन सा है जो क्षारक बताएगा? तो बिल्कुल सही, NaOH COH, ये दोनों क्षारक ही होते हैं। अम्लराज का मिश्रण जिसको इंग्लिश में एक्वारेजिया कहते हैं, तो हमेशा याद रखिएगा HCl और HNO3 को मिलाते हैं तो ये बनता है क्या? अम्लराज। और हम उम्मीद करते हैं कि हमारे बच्चों को एक से ग्यारह क्वेश्चन आए होंगे, मतलब ग्यारह नंबर उनके हो गए तैयार। आइए हम आगे चलेंगे, आगे बारह से बीस। अगर बारह से बीस की बात करें तो देखिए बारह से बीस में क्या है, बारह नंबर, निस्तापन सामान्यतः किसके लिए करते हैं? अगर निस्तापन की क्रिया करें तो वो किसके लिए होता है? कार्बोनेट अयस्क के लिए, सल्फाइड अयस्क के लिए, या दोनों के लिए, या कोई नहीं? तो हंड्रेड परसेंट दोनों के लिए। प्रगलन किसकी सहायता से करते हैं बताइए? प्रगलन में धातु को शोधित किया जाता है और धातु को शोधित करने के लिए किस विधि का प्रयोग करते हैं? तो मेरे बच्चे जानते हैं कि प्रगलन की क्रिया जो होती है बेसिकली कार्बन के प्रेजेंस में होती है। बताइए तेरह तक किसी कोई प्रॉब्लम है? एक से हम लोग आ गए तेरह और तेरह तक हम लोग कर लिए कंप्लीट। उसके बाद करेंगे क्वेश्चन नंबर चौदह, सोडियम कार्बोनेट, मतलब फॉर्मूला हो गया Na2CO3। जो सोडियम कार्बोनेट का जलीय विलयन होगा वो क्या होगा? दुर्बल अम्लीय, प्रबल अम्लीय, क्षारीय या उदासीन। तो सोचिए सोडियम कार्बोनेट, कार्बोनेट क्या है? अम्ल है कि क्षार है? अम्ल तो है नहीं, कार्बोनेट है तो क्षार है, तो आंसर क्या हो जाएगा? क्षारीय। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपको याद होगा, पंद्रह नंबर ही आपको होमवर्क दिए थे हम, गन मेटल वाला नहीं, आपको गन मेटल वाला ही होमवर्क दिए थे। क्या ये बात समझ में आ रही है कि अगर गन मेटल की बात करेंगे तो कॉपर, देखिए कॉपर और टिन, कॉपर, जिंक और टिन, इसी के मिश्रण को गन मेटल कहते हैं। अगर कोई पूछे गन मेटल धातु का नाम बताइए तो कॉपर, जिंक और टिन, इन तीनों को मिलाएँगे तो गन मेटल बनेगा। और गन मेटल का उपयोग करेंगे क्या? गन और उनके उत्पादों में, जैसे जो भी बंदूक में बनाने वाले सामान होते हैं उन सामानों के निर्माण में जिन चीजों का प्रयोग किया जाता है उसे कहा जाता है क्या? मिश्र धातु किसका? गन का। बताइए क्या ये बातें दिमाग बैठ गई? गन मेटल याद करिए, हमने पिछली क्लास में आपको बहुत सारे मिश्र धातु के नाम बताए और उम्मीद करते हैं हमारे बच्चों को वो बातें बहुत अच्छे से आई होंगी। तो चलिए अगर एक से पंद्रह हो गया तो हम मान लेंगे हमारे बच्चों को पंद्रह नंबर मिल चुके। आइए आगे क्वेश्चन नंबर सोलह। अगर हम क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें तो क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है हम लोगों से, निम्न में से कौन सा प्रबल क्षारक है? आपको बताना कि ऐसा कौन सा है जो सबसे ज्यादा प्रबल क्षारक में आएगा। अब क्षारक आपके सामने कई सारे हैं, जैसे NH4OH है, CaOH का होल ट्वाइस है, MgOH का होल ट्वाइस और KOH। अब आपको याद होगा, हमने आपको याद कराया था कि प्रबल क्षारक और प्रबल अम्लीय में जब वो पूरी तरह विस्थापित हो जाए, हाइड्रोजन पूरी तरह विस्थापित हो जाए तो प्रबल अम्ल, और OH पूरी तरह विस्थापित हो जाए तो प्रबल क्षार। तो यहां से जब KOH की बात करेंगे, KOH पूरी तरह विस्थापित होगा तो यह क्या हो गया? प्रबल क्षार। चौथा नंबर, क्वेश्चन नंबर सत्रह, कार्बन मोनोऑक्साइड मतलब CO plus nitrogen N2, carbon monoxide और नाइट्रोजन के मिश्रण को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? Producer gas. और अगर वाटर गैस की बात करेंगे तो बस यही रहेगा, आप बीच में कर दीजिएगा H2, ये वाटर गैस का फॉर्मूला है। वाटर गैस को एक नाम और जानते हैं हम लोग, भाप अंगार गैस। बताइए क्या ये बातें समझ में आ रही है? भाप अंगार गैस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह, निम्नलिखित में से किस धातु का द्रवणांक और क्वथनांक निम्न होता है? द्रवणांक मतलब मेल्टिंग पॉइंट, क्वथनांक मतलब बॉइलिंग पॉइंट। मतलब मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट इन चारों में से कौन सी धातु का कम होता है? ऑब्जर्व करिए, लोहा, चांदी, पोटेशियम और जिंक। समझ में आ रहा है? लोहा, चांदी, पोटेशियम और जिंक, तो कौन? पोटेशियम। इसके अलावा इसमें एक और नाम याद रखिए, सोडियम। सोडियम पोटेशियम के दोनों मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट बहुत कम होते हैं, इसलिए आपको याद करें कि इनको चाकू से काट सकते हैं। ओके, किस चीज से काट सकते हैं? चाकू से।
अब हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 19 और 20 की। ये हमारा लास्ट है चैप्टर, हम लोग पहले ही कर चुके खत्म, और इसके साथ ही साथ ये न्यूमेरिकल्स भी हम लोग लगा चुके। ये हो गया हमारा फिनिश्ड। क्या हो गया? निम्न में से किस अम्ल की क्षारकता 3 होगी? अब अम्ल की क्षारकता 3 के लिए अम्लों को विस्थापित करेंगे, जैसे HNO3, HNO3 को आप विस्थापित किए तो H प्लस और NO3 माइनस, तो प्लस में कितना आया? तो इसका हो गया 1। H2SO4, H2SO4, 2H प्लस और SO4 माइनस माइनस, मतलब यहां कितना? 2। उसी तरह H3PO4, जब H3PO4 की बात करेंगे तो 3H प्लस और PO4 माइनस माइनस माइनस, मतलब यहां आ गया क्या? 3। तो आपसे ही पूछा है, अगर इसकी बात करें H2SO4 तो देखो 2 आ रहे हैं, H2CO3 भी 2 आ रहे हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 3, क्योंकि हमसे क्या पूछा है? 3। और आज हम अपने लास्ट टॉपिक पे चलते हैं जो हमारा क्वेश्चन नंबर है 20। 20 क्या कह रहे हैं? निम्न में से कौन सा क्षारकीय लवण है? क्षार याद रखिएगा, अम्ल मतलब H प्लस हो और क्षार मतलब क्या हो? OH माइनस हो। तो बेटा OH किसमें दिखा? इसमें, तो इसका आंसर हो जाएगा ये। ये 20 क्वेश्चन की श्रृंखला है, उम्मीद करते हैं हमारे बच्चों को समझ में आई होगी। आज के लिए इतना ही, thank you so much, bye bye. आप घर पर रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। अगर मेरा वीडियो लाइक अच्छा लगे तो लाइक्स करिए, शेयर करिए और जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। हम ऐसे ही सारे न्यूमेरिकल आपको देते रहेंगे और हम लोग 100% एग्जाम में पास होंगे। Okay, thank you so much, bye bye.